असलाम अलेकों, देखिया आज हम हरा मटर और आलू बनाएंगे हरे मसाले में, तो हमने इसके लिए इतनी हरी धनिया लिए, यह हरी मिर्च है, यह लंसेन है, तो हमको यह चटपटा चेहे थोड़ा, तो वह मिर्ची तीखी भी नहीं है, तो हम इसको तीनों को पीछ लेते हैं फिर हम चलते हैं, गैस के तरफ, चलते हैं अब हम गैस के तरफ, गैस जला दिये, गैस के तरफ, जला लो गया, ताम मा इतनी मेथी डाली हो, थोड़ी, हम मेथी का फोरन डाले गए, हमारे मेथी चटपने आ गई, मेथी बढ़ियां चटप देए, अब हम इसके अंदर ए, हम आप, बढ़ी आप, मारा, तो बढ़ियां ने पाने, तब हम पार हम दो खेर ना तेसको भूने ले, उस्ते बाद, तोड़ा बुने, ज़देने के, ज़चे आप, बढ़िए, इस तरह बढ़ा बंदरे से, मटर जबी ज़ई आइजी आइजी आपना डाल राइशने, ज़चे रखेते हरी धनिया, और लग्सान हरी मीट, और हम डाल लें इसमें, इसमें और जादा रखता है, जाइज आलू हमारा उदला हुआ है, तो इसके लिए थोड़ा हम, डालते हैं, थोड़ा रुक्ते डालेंगे, तक रखेते हैं, तक रखेते हैं, तक रखेते हैं, अलो ज़चे रखेते हैं, जो थोड़ा थोप्राते हैं हम इसको खरी डाल दी एक खार जो थोड़ा बड़ा था उसमें हम दो कर दी अब इसको थोड़ा मैसे ही लो फ्लेम पर हम इसको भूनेंगे आलो को पका हुआ है चतनी और मटर को थोड़ा पकना है अब हम लो फ्लेम पर परके इसको अरदाय जिसमें जड़ा तेल नहीं लगता और बहुत जल्दी पकता भी अब इसको लो फ्लेम पर थोड़ा ध़कते रख देंगे देख लेते हैं हमारी रेसिपी को सिवी वाव देखें लेकल रेडी हो गई अब हमारी रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब और शेर करना न भूले देखें कितना बढ़िया खाने के लिए रेडी है अब हम इस पर फरे धन्या डाल रहें अब हम गैस को बंक कर रहे हैं जाइस अब हम दूसरी वीडियो में फिर में लेंगे इसी तरह वीडियो लेके नई नई वीडियो लेके आते रहेंगे और आज के लिए बस इतना ही अल्ला आफिर आज — कHowड़ियो अल्गत्स थर्ण सते यकंशा हुआ और जम स्पशना हृँ